घोसी में चुनावी घमासान के बीच एक वीडियो सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है, जिसमें एक यातायात विभाग के दरोगा ने डिप्टी सीएम के काफिले को आता देख साइकल सवार व्यक्ति को गढ़े में धकेल दिया। इस वीडियो को शेयर करते हुए सपा के राष्ट्रिय अध्यक्ष वपूर्व सीएम अखिलेश यादव ने भाजपा पर हमला बोला है। उन्होंने लिखा है कि उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री जी के काफिले के आगे जनता का कोई महत्व नहीं है। वैसे भी घोसी में भाजपा को गिंती के वोट मिल रहे हैं। इस साइकिल वाले का एक वोट और कम हो गया। घोसी ने भाजपा की पराजय वह महापतन को घोशित कर दिया है। नासु ना था। अटवाय को वर साइड़ अटवाट आपा कि अटवाट आपाई। कि य्युट gay कि जा कि अबना है